ऐसा होता है औरत का चरित्र अपना कीम्ती समय निकाल कर एक बार जरूर पड़े एक बार एक जवान औरत कोई में से पानी बर रही थी तभी एक प्यासा आदमी उस कोई के पास गया वहां उस आदमी ने उस औरत से थोड़ा पानी पिलाने के लिए कहा खुशी से उस औरत ने उसे पानी पिलाया पानी पीने के बाद उस आदमी ने औरत से पूछा कि आप मुझे औरतों की तिरिया चरित्र के बारे में कुछ बता सकती है इतना कहने पर वह औरत जोर जोर से चिलाने लगी बचाओ बचाओ उसके आवाज सुनकर गाम के लोग कोई की तरफ धोड़ने लगे तो उस आदमी ने कहा कि आप ऐसा क्यों कर रही हैं तो उस ओरत ने कहा ताकि गाम वाले आएं और आपको खुब पीटे और इतना पीटे की आपके होश ठिकाने लग जाएं यह पास सुनकर उस आदमी ने कहा मुझे माफ करे मैं तो आपको एक भली और इचद्दार औरत समझ रहा था तबी उस ओरत ने कोई के पास रखा मटके का सारा पानी अपने सरीर पर ढाल लिया और अपने सरीर को पूरी तरह धिरा डाला इतने देर में गाँवाले कोई के पास आप पहुचे गाँवालों ने उस औरत से पूचा कि क्या हुआ औरत ने कहा मैं कोई में गिर गई थी इस भले आदमी ने मुझे को बचा लिया यदि यह आदमी यहां नहीं रहता तो आज मेरी जान चली जाती गाँवालों ने उस आदमे की बहुत तारिफ की और उसको कंदों पर उठा लिया उसका खूब आदर सतकार किया और उसको इनाम भी दिया जब गाँवाले चले गए तो उस औरत ने उस आदमी से कहा कि अब समझ में आया औरतों का त्रिया चरित्र अगर आप औरतों को दुख देंगे और उसे परिशान करेंगे तो वह आपका सब सुक चैन छीन लेगी और अगर आप उसे कुछ रखेंगे तो वह आपको मौत के मुहें से भी निकाल लेगी दोस्तों अगर कहानी पसंद आई हो तो कमेंट में जरूर बताना